नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो प्यारे बच्चों, मेरा नाम है आकाश और मैं स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel A to Z study में। और प्यारे बच्चों, आज की वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा Class 3 hindi की बुक वीणा का पाठ नंबर 4, बया हमारी चिड़िया रानी। पहले हम लोग इस पाठ को समझेंगे और उसके बाद में इसके जो प्रश्न उत्तर हैं उनको हम लोग हल करेंगे। तो चलिए पहले हम लोग इसके पाठ को समझ लेते हैं, लेकिन उससे पहले प्यारे बच्चों, अगर आप लोगों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बया हमारी चिड़िया रानी, तिनके लाकर महल बनाती, ऊंची डाली पर लटकाती, खेतों से फिर दाना लाती, नदियों से भर लाती पानी। देखिए बच्चों, ये जो कविता है ये एक चिड़िया के ऊपर दी गई है। इस कविता में बया नाम की एक चिड़िया है, उसकी बात की गई है। इसमें जो कवि हैं वो क्या कह रहे हैं कि बया जो है वो क्या है, हमारी चिड़िया रानी है। वो तिनका तिनका जोड़ के अपना महल बनाती है। महल का मतलब घोंसला। चिड़िया किसमें रहती है, महल में कि घोंसले में? घोंसले में रहती है ना। तो इसमें यही कह रहे हैं कि भाई वो तिनके तिनके जोड़कर अपना क्या बनाती है, महल बनाती है, यानी कि घोंसला बनाती है। ऊंची डाली पर लटकाती। महल बनाने के बाद में ये जो बया चिड़िया होती है ये क्या करती है, अपने घोंसले को लटकाती है। देखो बाकी जो चिड़ियाएं होती हैं वो क्या करती हैं, अपने घोंसले को किसी टहनी के ऊपर रख के बनाती हैं, लेकिन ये जो बया चिड़िया होती है ये अपने घोंसले को एक खास तरीके से बनाती है। इसका जो घोंसला है वो हमारा डाली से लटकता रहता है इस तरीके से। ये जो आप चित्र में देख पा रहे हो ना, ये है मेरी बया चिड़िया का घोंसला। ये जैसे लटक रहा है वैसे ही बया चिड़िया का भी घोंसला लटकता है। खेतों से फिर दाना लाती। अच्छा, ये चिड़िया जो है ये कहाँ से खाना ला रही है, खेतों से। दाने का मतलब क्या भाई, खाना ही तो ला रही है, वही तो चिड़ियाएं खाती हैं। चिड़िया क्या खाती है, चिड़िया जो होती है वो दाना खाती है, कीड़े खाती है, यही सब चीज़ें खाती कि नहीं खाती है। तो जो चिड़िया है वो कहाँ से दाना लाती है, खेतों से लाती है। नदियों से भर, अ, लाती पानी, और नदियों से क्या लाती है, पानी लाती है। देखिए इस पृथ्वी पर जितने भी हमारे जिंदा जीव हैं सभी को जीवित रहने के लिए पानी की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, प्यास सबको लगती है, पानी की ज़रूरत सबको पड़ती है। इसी प्रकार से जो हमारी चिड़िया है इसको भी भाई प्यास लगती है, और ये अपनी प्यास बुझाने के लिए कहाँ से पानी लाती है, कहाँ से पानी पीती है, नदियों से पानी पीती है। तुझको दूर न जाने देंगे, दाने से आंगन भर देंगे, और हैज में भर देंगे हम मीठा मीठा ठंडा पानी। देखो जी, इसमें जो लेखक है वो ये कह रहे हैं, बया चिड़िया के लिए ये कह रहे हैं कि चिड़िया तुमको हम अपने से दूर नहीं जाने देंगे, तुमको हम यहाँ से दूर नहीं जाने देंगे। तुमको अगर खाना चाहिए तो हम खाना भी तुमको ला के देंगे, तुमको अगर पानी चाहिए तो वो भी मैं तुमको लाकर दूंगा। तो इसमें जो लेखक हैं वो क्या कह रहे हैं कि चिड़िया रानी तुमको हम दूर नहीं जाने देंगे, अपने पास ही रखेंगे, खूब सारा दाना लाएंगे और आंगन में भर देंगे ताकि तुम उसको अपनी इच्छा के हिसाब से कभी भी चुन सको। और हौज, हौज क्या होती है भाई? हौज हमारा आ, कोई भी बर्तन मान लो जिसमें चिड़िया के लिए या फिर जानवरों के लिए आप पानी रखते हो तो उसको हम लोग हौज कहते हैं, ठीक है। तो इसमें ये कह रहा है कि भाई हौज में पानी भर देंगे ताकि पानी पीने के लिए भी चिड़िया को दूर कहीं ना जाना पड़े। फिर अंडे सोएगी तू जब, निकलेंगे नन्हे बच्चे तब, हम आकर बारी बारी से कर लेंगे उसकी निगरानी। क्या कह रहे हैं लेखक? ये कह रहे हैं कि फिर जब तुम अंडे दोगी और नन्हे नन्हे उस अंडों में से बच्चे निकलेंगे तो हम बारी बारी करके, मतलब मैं तुम्हारे अंडों का, तुम्हारे बच्चों का ध्यान रखूंगा, निगरानी रखूंगा कि भाई उनको किसी तरीके से कोई परेशानी तो नहीं हो रही, बच्चे घोंसले से गिर तो नहीं रहे, अंडों पे कोई जानवर हमला तो नहीं कर रहा। लेखक यही कह रहे हैं कि भाई फिर तुम जब अंडे दोगी उसमें से नन्हे नन्हे बच्चे निकलेंगे तो मैं उनकी निगरानी करूंगा, तो हम उसकी क्या करेंगे, निगरानी करेंगे, यानी कि देखभाल करेंगे। फिर जब उनके पर निकलेंगे, उड़ जाएंगे बया बनेंगे, हम तब तेरे पास रहेंगे, तू मत रोना चिड़िया रानी। जो लेखक हैं वो क्या कह रहे हैं, फिर जब बच्चे जो हैं वो बड़े हो जाएंगे, बड़े हो जाएंगे तो उनके भी पर निकल आएंगे और वो भी उड़ना सीख जाएंगे। देखो जब चिड़िया का बच्चा उड़ना सीख जाता है, उसके पर निकल आते हैं, तो वो अपना घोंसला यानी कि अपने घर को वो छोड़ देता है, ठीक है ना। वो क्या करता है, अपने घर को यानी कि अपने घोंसले को वो छोड़ देता है, अपना एक अलग, अपना एक नया घोंसला बनाता है। तो इसमें ये चीज़ कह रहा है जो लेखक है वो ये चीज़ कह रहे हैं कि भाई जब बच्चे जो हैं वो बड़े हो जाएंगे, उनके पर निकल आएंगे, तो वो घोंसला छोड़ देंगे, अपना अलग घोंसला जाके बनाएंगे, तो तुम तब रोना नहीं, हम तुम्हारे साथ तब भी बने रहेंगे, ठीक है। ये है मेरी पूरी कविता और इस कविता के लेखक कौन है, महादेवी वर्मा। तो चलिए एक बार हम इस कविता की छोटी सी समरी देख लेते हैं, उसके बाद में हम लोग फिर से इसके प्रश्न उत्तरों को देख लेंगे। तो देखिए इस कविता के अंदर बया नाम की एक चिड़िया होती है, चिड़िया की प्रजाति होती है, उसको लेकर ये कविता दी हुई है। लेखक जो हैं वो कह रहे हैं कि भाई जो बया रानी होती है वो क्या करती है, मतलब जो बया चिड़िया होती है वो क्या करती है, तिनका तिनका जोड़ के अपने घोंसले को बनाती है और उसको किसी डाली से लटका देती है, खेतों से दाना लाती है और नदियों से पानी लेकर आती है। लेखक क्या कह रहे हैं कि तुमको हम खुद से दूर नहीं जाने देंगे और तुम्हारे लिए आंगन में खूब सारा दाना, खूब सारा पानी सब तुम्हारे लिए रख देंगे, और जब तुम अंडे दोगी उसमें से बच्चे निकलेंगे तो बच्चों का भी देख रेख हम करेंगे, और फिर जब बच्चों के पर निकल आएंगे, वो बड़े हो जाएंगे, उड़ के चले जाएंगे, तो तुम रोना नहीं, तुम दुखी मत होना, क्योंकि तुम्हारे साथ तब भी हम रहेंगे।
ठीक है, चलिए ये तो हमारा पूरा पाठ हो गया। अब चलिए इसके हम लोग प्रश्न उत्तर लगा लेते हैं। ये है हमारा प्रश्न नंबर एक, क्या कह रहा है? चित्र में क्या क्या दिखाई दे रहा है, यानी कि नीचे का जो चित्र है इसमें आप क्या क्या देख पा रहे हो। तो इसमें हम देख सकते हैं कि भाई जो बया चिड़िया है वो अपने घोंसले के अंदर बैठी हुई है, उसका जो घोंसला है वो ऐसे पेड़ से लटका हुआ है। यह किस पक्षी का घोंसला है? तो ये किस चिड़िया का घोंसला है? ये है बया का घोंसला। तो यहाँ पे आप बया लिख लो। आपके अनुसार घोंसले में बैठी बया क्या सोच रही होगी? अब ये क्या पूछ रहे हैं कि भाई आपको क्या लगता है कि जो चिड़िया घोंसले में बैठी है वो क्या सोच रही होगी? तो कुछ भी सोच सकती है। हो सकता है वो सोच रही हो कि भाई दाना कहाँ से लाएं, हो सकता है वो सोच रही हो कि भाई पानी कहाँ से आएगा, या फिर हो सकता है वो सोच रही हो कि भाई घोंसला अब मजबूत रहेगा, टूटे ना, बस ऐसा हो सकता है कुछ भी सोच रही हो, तो वो कुछ भी सोच सकती है। प्रश्न नंबर चार कह रहा है, चिड़िया अपना घोंसला बनाने के लिए तिनके कहाँ से लाती होगी? जो चिड़िया है वो अपना घोंसला बनाने के लिए तिनके कहाँ से लाती होगी? तो भाई तिनके उसको कहाँ से मिलते होंगे? पेड़ पौधे, घास फूस। और अब तो क्या है कि जो चिड़ियाएं होती ना वो अपने घोंसले को बनाने के लिए कुछ भी इस्तेमाल कर लेती हैं। मतलब अगर उनको तार मिल जाता ना तो उससे भी घोंसला बना लेते हैं, जिससे उनका घोंसला मजबूत बनता है, वो उस चीज़ का इस्तेमाल कर लेते हैं। फिर चाहे तार हो या फिर तो आ, प्लास्टिक की जो नहीं होती हैं लंबी लंबी रस्सी टाइप की पतली सी, वो हो, मतलब जो भी मिलता है उससे वो अपना घोंसला बना लेते हैं। अब अगला है प्रश्न नंबर पाँच, क्या कह रहा है, आपने किन किन पक्षियों के घोंसले देखे हैं? आपने कौन कौन सी चिड़ियाओं के घोंसले देखे हैं? तो भाई मैंने तो बहुत सारी चिड़िया के घोंसले देखे हैं, जैसे कि आ, कबूतर का मैंने घोंसला देखा हुआ है, कौवे का देखा हुआ है, और साथ ही में जो चिड़िया आती है, क्या नाम है उसका, अरे मुझे चिड़िया का नाम नहीं याद आ रहा है, लेकिन ऐसे घर के बाहर आती रहती है। उसने तो एक बार मेरे घर में एक पेड़ है अनार का, उसी पे घोंसला बनाया था। और मैंने कई सारी चिड़ियों का घोंसला देखा हुआ है। सोचिए और लिखिए। बया रानी अपने अपना घर तिनकों से बनाती है। हम अपना घर बनाते समय किन किन वस्तुओं का प्रयोग करते हैं, सोच कर लिखिए। देखो जी, बहुत ही आसान सा प्रश्न है। इसमें ये कह रहे हैं कि भाई जो बया चिड़िया है वो अपना घर किससे बना रही है? तिनकों से बना रही है। हम लोग जो हैं वो अपना घर किससे बनाते हैं? तो भाई हम लोग का घर किससे बना होता है? हम लोग के घर में ईंट हो गई, सीमेंट हो गया, सरिया, मोरंग, बालू और भी बहुत सारी चीज़ें जैसे कि पत्थर हो गए, लकड़ी का कहीं पे अक्सर सामान लगता है। तो बहुत सारी चीज़ों का हम लोग इस्तेमाल करते हैं अपने घर को बनाने के लिए। उसमें से बस कुछ ही को आपको लिखना है, जैसे कि ईंट, पत्थर, सरिया, सीमेंट, बालू इत्यादि।
चलिए प्रश्न नंबर दो क्या कह रहा है, पढ़िए समझिए और रिक्त स्थान पूर्त, पूर्ति कीजिए। पढ़ो समझो और जो खाली जगह है उसको पूरा करो। देखो इसमें क्या दिया हुआ है, एक तरफ लिखा है बया के काम, यानी जो चिड़िया है बया उसके क्या क्या काम होते हैं, और दूसरी तरफ लिखा है आपके काम, मतलब आपके क्या क्या काम होते हैं। तो बया चिड़िया का काम क्या है, दाना लाना, ठीक है, खाना, आ, खाना लाना, घोंसला बनाना, पानी लाना, ये सब किसके काम है, चिड़िया के काम है। आपके, आपके बच्चों के क्या काम होते हैं, आपके काम होते हैं स्कूल के लिए तैयार होना, ठीक है, समय पर स्कूल पहुंचना, अध्यापक की बात मानना, अपने स्कूल के कार्य होमवर्क को समय पे करना, अपने माता-पिता की बात मानना, ये सब क्या होते हैं, आपके काम होते हैं। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे मैंने सिर्फ बया वाले में दो ही लिखे हैं, पानी लाना, घोंसला लाना। ये जो एक खाली जगह रखी हुई है, मैं चाहता हूँ कि आप खुद से इसमें कुछ अपनी तरफ से लगाओ। और आपके कामों में भी मैंने दो ही काम भरे हैं, मैं चाहता हूँ ये जो तीसरी जगह खाली है यहाँ पे आप खुद से कुछ लिखो। तो मैंने कौन-कौन से काम लिख दिए, स्कूल का काम करना, माता-पिता की बात मानना, एक मैं चाहता हूँ कि आप लोग खुद से यहाँ पे करो, ठीक है प्यारे बच्चों। चलिए शब्दों का खेल, प्रश्न नंबर एक, नीचे दिए गए शब्दों को उलट कर लिखिए और नए शब्द का आनंद लीजिए। क्या कह रहा है, नीचे मेरे शब्द दिए हुए हैं, आपको इन शब्दों को उलटना होगा। उलटना होगा मतलब उल्टा करना होगा। जैसे कि यहाँ पे क्या शब्द है, नदी, ना दादा पे ई की मात्रा। अब जब ये कह रहे हैं उलटने के लिए तो आपको पहले क्या लिखना है, ये दी लिखना है, दी, और फिर लिखना है ये ऐसे ना, तो क्या बन गया ये दीन, ठीक। इसी प्रकार से आपको इसको भी पलटना होगा। बस, बस है तो भाई पहले सा लिख दो फिर बा लिख दो, सब बन जाएगा, ठीक है। इसमें देखो खी रा, रा आखिरी में तो रा को पहले लिखो, रा खी, क्या बन गया राखी। इसमें देखो क्या है, नी रा, तो इसका क्या बन जाएगा, पहले रा लिखो, रा रा पे आखिरी मात्रा क्योंकि आखिरी में है, उसके बाद में री, रानी, ठीक है। अच्छा, इसी तरीके की जो आखिरी के हमारे दो दिए हुए हैं ये आपको खुद से करने होंगे, ठीक। ये मैंने आपके लिए छोड़ दिए हैं, ये आपको खुद से करने हैं, बाकी मैंने भर दिए हैं। चलिए आते हैं प्रश्न नंबर दो पे। क्या कह रहा है, नीचे लिखे विपरीत अर्थ वाले शब्दों का मिलान कीजिए। पहली चीज तो ये है, नीचे मुझे शब्द दिए हैं, इनको मुझे मिलाना है, ठीक। कैसे शब्दों को मिलाना है, जिनके अर्थ उल्टे हों। उल्टे का मतलब क्या है, जिसका मतलब क्या हो, एकदम उसका विपरीत हो, उल्टा हो। जैसे कि दिन का उल्टा क्या होता है, रात होता है, ठीक है ना। मीठे का उल्टा क्या होता है, कड़वा होता है, ठीक है। छोटे का उल्टा क्या होता है, बड़ा होता है। ऐसी आपको इनको भी मिलाना होगा। जैसे कि यहाँ लिखा है दूर, तो दूर का उल्टा क्या होगा, दूर मतलब कोई चीज बहुत दूर है, दूर का उल्टा होगा निकट, निकट माने पास। ऊंची, ऊंची का मतलब क्या होता है कि बहुत ही ऊंची कोई इमारत है, ऊंची कोई बिल्डिंग है, तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा, इसका उल्टा हो जाएगा नीची, ठीक है। अगला है रोना, रोना, रोना का उल्टा क्या होता है, हंसना। ठंडा, ठंडा का उल्टा क्या होता है, गर्मी या फिर गर्म, ठीक। चलो ये तो हो गए इसके उत्तर।
अगला है प्रश्न नंबर तीन, क्या कह रहा है, नीचे दिए गए शब्दों में से तुक मिलाने वाले शब्द को ढूंढ के लिखिए। अच्छा, अब क्या कह रहा है, नीचे मेरे कुछ शब्द दिए हुए हैं, यहाँ पे आपको जिन शब्दों में तुक बन रहा है उसको छांट के लिखना होगा। तो यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल ये आता है, तुक बनाने वाले शब्द मेरे क्या होते हैं। देखो, ऐसे शब्द, ऐसे शब्द जो कि पढ़ने में एक से लगे, ठीक है, जिनकी शब्द की जो आखिरी की ध्वनि है वो एक सी हो, उनको तुक वाले शब्द कहते हैं, ठीक है। जैसे पानी रानी, पानी में भी नी आ रहा है और रानी में भी नी आ रहा है, आखिरी में एक जैसी ध्वनि आ रही कि नहीं हो रही है, तो ये मेरे तुक वाले शब्द हो गए। पानी रानी, आम श्याम, रात, आ, रात के साथ में साथ, ठीक है, पूरा, पूरा रा वाला कौन शब्द है आखिरी में, पूरा और सूरा या फिर चूरा जो भी कर लो, ठीक। चलो ऐसे ही शब्दों को मुझे ढूंढ के लिखना है। तो भाई रानी पानी इन्होंने कर दिया। अगला वर्ड क्या है, लाती, आखिरी में ती आ रहा है, तो बताओ ती वाला और कौन शब्द है, ये बनाती, लाती बनाती। आकर, आखिरी में कर आ रहा है तो आकर लाकर। कहेंगे, गे आ रहा है तो कहेंगे रहेंगे। जब बार आए तो जब तब, ठीक है, ऐसे ही आपको करना है। तो ये मैंने आपके लिए ये तीन कर रखे हैं, बाकी जो बचे हुए वो मैं चाहता हूं कि आप खुद से करो, ठीक है। आकर लाकर लाती बनाती, ठीक, बाकी जो बचे हुए हैं बच्चों मैं चाहता हूं वो आप खुद से करिए। चलिए अगला है प्रश्न नंबर चार, क्या कह रहा है, कविता को पढ़कर पंक्तियां पूरी कीजिए। कविता को पढ़ो और नीचे की जो मेरी पंक्ति दी हुई है उसको पूरा करो। बहुत ही आसान है, इस क्वेश्चन में कुछ कठिन नहीं है। एक बार आपको कविता को दोबारा से पढ़ना है। जैसे कि ये कौन सा है, तिनके लाकर, तिनके लाकर लटकाती, ये कौन सी वाली लाइन हो गई। तो चलो भाई कविता पे वापस चलते हैं जल्दी जल्दी। तिनके लाकर लटकाती, तो तिनके लाकर, तिनके ये रहा, तिनके लाकर महल बनाती, ऊंची डाली पर लटकाती। ये लो जी, खत्म कहानी, कुछ नहीं करना है, यही पंक्तियां आपको वहां पे उतार देनी है, ठीक है। चलो उसके खा वाले पे आते हैं। एक तो ये बहुत पीछे है तो बड़ा समय लगता है आने जाने में। ये रहा, तुझको दूर भर देंगे, तो तुझको दूर वाली लाइन मुझे ढूंढनी है। चलो भाई तुझको दूर वाली लाइन भी ढूंढ लेते हैं, पहले पहुंच तो जाए, लेकिन चलो ये रहा, तुझको दूर ना जाने देंगे, दाने से आंगन भर देंगे। लो खत्म कहानी। लो जी ये भी हो गया, ये भी हो गया, बहुत आसान है, कोई कठिनाई नहीं है, बहुत ही आसान है, बड़े आराम से ये प्रश्न हो गया हमारा। कहाँ है, ये रहा, ये है इसके उत्तर, ठीक। वही जो कविता की लाइन है उनकी फोटो काट के मैंने चिपका दी है, फिलहाल आप लोग लिख लेना इसे, अपनी कॉपी किताब मत फाड़ने बढ़ जाना। चलो अगला प्रश्न में है मेरा प्रश्न नंबर पाँच, क्या कह रहा है, जब एक हो तो वह तिनका कहलाता है और अनेक हो तो तिनके। नीचे दिए गए एक वचन शब्दों को बहुवचन रूप में लिखिए। देखिए नीचे हमारे वचन बदलना, मतलब वचन बदलने वाले शब्द दिए हुए हैं। तो पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि एक वचन, बहुवचन, वचन बदलना ये सब होता क्या है। देखो बहुत ही आसान सी चीज़ है। एक वचन, क्या इस शब्द में एक आ रहा है? एक का मतलब क्या होता है? कोई एक चीज, ठीक है। तो जब भी मैं किसी एक चीज की बात करता हूं तो वो एक वचन में जाता है। बहुवचन में बहु शब्द आ रहा है, बहु का मतलब होता है बहुत। ये जो वर्ड है ना बहु, इसका अर्थ होता है बहुत, यानी बहुत सारी चीजें। तो अगर बहुत सारी चीजें होंगी तो वो किसमें आएंगी? बहुवचन में आएंगी। बस सीधा सा लॉजिक। अगर एक चीज है तो एक वचन में, बहुत सारी चीजें हैं तो बहुवचन में, ठीक। जैसे कि तिनका, एक तिनका है एक वचन में, तिनके बहुत सारे तिनके, उस भाई बहुत सारे तिनके होते हैं तभी तो तिनके बोलते कि नहीं बोलते हैं उसको, तो ये बहुवचन में। ऐसे ही दाना, दाना एक, एक दाना क्या होता है? दाना। अगर अच्छा बहुत सारे हों, अगर एक जगह पे मैंने बहुत सारा यही दाना रख दिया तो उसको क्या बोलेंगे? दाने। क्या बोलेंगे? दाने। और दाने होता है बहुवचन, मतलब बहुत सारे दाने, ठीक। वैसे ही अंडा, अंडा माने एक अंडा, तो इसका क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा अंडे, अंडे मतलब कि बहुत सारे अंडे, ठीक। ऐसे ही बच्चा माने एक, तो बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं, ये आपको यहाँ पे भरना होगा, ठीक है। तो ये दो मैंने आपके लिए कर दिए हैं, दाने और अंडे। मैं चाहता हूं बच्चा आप लोग खुद से करो, ठीक है प्यारे बच्चों। चलो जी, खेल खेल में कविता में आए शब्दों को खोज कर उन पर घेरा लगाइए। क्या कह रहा है? कविता के अंदर में जो शब्द आए हैं आपको उनको ढूंढना है और घेरा लगाना होगा। तो इसके लिए फिर से आपको भाई कविता वाला जो पेज है उस पर जाना पड़ेगा और उसमें से शब्द देखने पड़ेंगे कि कौन कौन से शब्द मेरे इसमें आ रहे हैं, ठीक। तो कई सारे शब्द आ रहे हैं, जैसे कि आ, अंडा, ये रहा आखिरी में, ठीक। और अंडा हो गया, ठंडा, चिड़िया, चिड़िया और सीढ़ा, नहीं ये क्या होता है, हाँ डाली, डाली हो गया, और आ, और कौन कौन से हैं, और भी तो थे, मुझे लगता है दोबारा देखना पड़ेगा क्योंकि मुझको कुछ वर्ड याद नहीं आ रहे जो आए थे हमारे। पानी आया था, पानी है यहाँ पे, पा पापा पे आ की मात्रा, पानी नहीं, पापा पे एक ही मात्रा दिख रहा है मुझे, आ की मात्रा नहीं दिख रहा है। चलो वैसे मैंने यहाँ पे ढूंढ के ऑलरेडी लगा रखे हैं, ये देखो, डाली, रानी, अंडा, ठंडा, चिड़िया, हैज, हौज, तिनका, ठीक। अच्छा ये तो मैंने लगा दिए हैं, लेकिन अगर आपको इनके अलावा भी कोई और शब्द मिलता है तो उसको भी लगा लेना, क्योंकि मैंने ऐसे दिमाग में मेरे जो शब्द थे वो मैंने लगा दिए, मैंने मिलाया नहीं अभी तक। चलो नेक्स्ट है मेरा क्वेश्चन नंबर दो, क्या कह रहा है? पाठ में बया रानी नदियों से पानी लाती है, वह नदियों के अतिरिक्त कहाँ कहाँ से पानी लाती होगी, रिक्त स्थान में लिखिए। क्या कह रहा है?
पाठ के अंदर यानी कविता के अंदर जो चिड़िया है हमारी वो कहाँ से पानी ला रही है? नदी से ला रही है। नदी के अलावा चिड़ियाओं को पानी और कहाँ कहाँ से मिलता होगा? तो देखो जहाँ पे मैं रहता हूँ वहाँ पे लोग क्या करते हैं, घर के जो ऊंची जगह होती है कोई दीवार के ऊपर, वहाँ पे कोई बर्तन रखते हैं और बर्तन में पानी भर देते हैं, ठीक है ना, ताकि कोई पक्षी जो है वो पी सके। ये ज़्यादातर हालांकि गर्मियों के मौसम में किया जाता है, वहाँ से चिड़ियों को पानी मिल जाता होगा, ठीक। और साथ ही में क्या होता है, कई लोग क्या करते हैं अपने घर के बाहर कुछ बना के रखते हैं गड्ढा टाइप का, और उसमें पानी भर देते हैं ताकि जानवरों को उससे पानी मिल सके। चिड़िया जो है वो उससे भी पानी ले लेती है, है कि नहीं। कुल मिला के ये कि चिड़िया को जहाँ से भी पानी मिलता है वो ले लेती है, क्योंकि भाई देखो शहरों के अंदर तो नदी है नहीं, शहरों के अंदर नदी है नहीं तो क्या पानी नहीं पिएगी क्या चिड़िया? पिएगी भाई, सीधी सी बात है। तो उसके लिए वो जहाँ पे भी उसको पानी मिल जाता है वहाँ से वो उसको ले लेती है। अगला मेरा प्रश्न नंबर तीन क्या कह रहा है, अपनी मनपसंद चिड़िया का चित्र बनाइए और उसमें रंग भरिए। आपकी जो फेवरेट चिड़िया है उसका आपको क्या बनाना है, चित्र बनाना है। तो भाई आपकी फेवरेट जो भी चिड़िया हो, कौवा हो वो बना लो, तोता हो वो बना लो, मोर हो वो बना लो। वैसे मोर मत बनाना, बहुत कठिन होता है बनाना, ठीक है ना। तो मोर हो तो भैया मोर को छोड़ के किसी और को बना लो, नहीं तो बहुत कठिन है। वैसे बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग की अगर अच्छी ड्राइंग है तो भाई बना लो। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। क्या कह रहा है, आओ बया के लिए घर बनाएं। केतकी, केतकी है ना, हाँ, केतकी बया के लिए घर बना रही है। क्रम से बनाई, बताइए कि उसे पहले क्या करना चाहिए और क्या बाद में। देखो एक लड़की है केतकी, उसने क्या किया है, चिड़िया के लिए घर बनाया है, ठीक है। तो नीचे मेरे वाक्य दिए हुए हैं, आपको इन वाक्यों को पढ़ना होगा और क्रम से लगाना होगा कि भाई पहले क्या हुआ होगा, ठीक है ना। तो देखो अगर आप कोई काम करना शुरू करते हो तो पहले आप उसकी क्या करते हो, प्लानिंग करते हो, है कि नहीं। तो ऐसा वाक्य ढूंढ लो जिसमें लिखा हो केतकी ने घर बनाने का इरादा किया, ये वाला, केतकी ने सोचा कि उसे बया के लिए घर बनाना चाहिए। लो जी नंबर एक हो गया। अच्छा नंबर एक हो गया। नंबर दो क्या हो सकता है, पहले तो दिमाग में ख्याल आए, फिर सामान इकट्ठा, सामान इकट्ठा वाला कौन सा है, ये वाला। केतकी ने माँ से गत्ते कील, हाँ यही है, गत्ते कील कतराने, यही सब है। चलो जी आ, अगला क्या हो सकता है, अगला हो सकता है सामान ले आई, और सामान लाने के बाद में ये वाला कर लो। केतकी ने मम्मी की अपनी माँ की मदद से एक सुंदर सा घर बनाया। नहीं नहीं नहीं, पहले ये वाला कर लो। केतकी ने बया के लिए आ, बनाए घर पर रंग लीपा। नहीं नहीं नहीं, ठीक है ठीक है, पहले यही होगा, पहले यही होगा, रंग तो बाद में लीपा जाएगा ना, पहले घर बनाया जाएगा, तो पहले यही वाला होगा, उसके बाद में रंग लीपा होगा। और फिर क्या है कि केतकी ने चिड़िया के घर को, ये आ जाएगा, केतकी ने चिड़िया के घर को दादाजी की मदद से पेड़ की टहनी पर टांग दिया। और आखिरी तुम्हारा यही आएगा कि भाई नन्ही चिड़िया केतकी के बनाए घर में चली गई। ठीक, ये इसका ऑर्डर है। देखो यहाँ पे भी थोड़ी गड़बड़ हो गई है, ये नंबर चार कर लो और ये जो है नंबर चार जहाँ पे लिखा है इसको तीन कर लो, बाकी सब सही है, ठीक है ना, इसमें थोड़ी गड़बड़ हो गई है। चलो जी, भूल भुलैया, मुझे नहीं लगता ये मुझे आपको बताने की जरूरत है कि इस क्वेश्चन के अंदर क्या दिया हुआ है। चलो लेकिन तभी फॉर्मेलिटी कर देते हैं, बता देते हैं। कुछ नहीं करना है आपको, आपको क्या करना है, चिड़िया को यहाँ तक पहुँचाना। तो भाई पहुँचा दो, चिड़िया पहले यहाँ से आएगी, फिर यहाँ जाएगी, फिर यहाँ जाएगी और फिर ऐसे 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 करते हुए घर पहुँच गई, है कि नहीं? बस खत्म कहानी। देखो मज़ेदार गेम दे रखा था, ऐसे गेम होते हैं तो चैप्टर को पढ़ने में अच्छा लगता है। चलिए आते हैं प्रश्न नंबर छः पर। नीचे दिए गए चित्र को देखकर बताइए कि बया और इस बच्ची के बीच में क्या बातचीत हो रही होगी। क्या कह रहा है कि भाई ये बया चिड़िया बैठी है, बच्ची बैठी, इन दोनों के बीच में बातचीत हो रही है। सोचो, अपने दिमाग को दौड़ाओ, सोचो दोनों के बीच में क्या बातचीत चल रही होगी। तो भाई कुछ भी लिख सकते हो। हो सकता है बच्ची पूछे कि ये बताओ तुम्हारा घर इतना अजीब सा क्यों होता है, तुम्हारा घर ऐसे लटकता क्यों है। हो सकता है चिड़िया पूछे कि ऐसे मैं सुरक्षित रहती हूँ, ये बताओ तुम्हारा घर क्यों ऐसे सीधे खड़ा रहता है। कुछ भी हो सकता है भाई। चलिए आइए बनाएं। तो अब यहाँ पे ये कुछ क्राफ्ट है, मतलब बना रहे हैं, देखते हैं क्या बन रहा है। आवश्यक सामग्री यानी कि क्या सामान चाहिए आपको, पुराना समाचार पत्र, पुराने कैलेंडर, कैंची, गोंद, पुराने बटन, स्केच पेन, रंगीला कागज, गोल आकार की एक चूड़ी। अरे बाप रे, बहुत सारा सामान चाहिए भैया इसमें तो। तो ये क्या कर रहे हैं, शायद गोल आकार में इन्होंने क्या किया, कागज को काट दिया है और फिर उसको फोल्ड कर दिया है आधा। और फिर ये क्या किया इन्होंने, अच्छा फोल्ड करने के बाद में इस तरीके से इन्होंने मोड़ा है, ठीक है। मोड़ने पे ऐसे हमारे ये बन के तैयार हो गए हैं। और उसके बाद में जो पर टाइप के बने थे ना, उसको इस मोड़े वाले में ऐसे जोड़ दिया, खत्म कहानी, और चिड़िया बन गई। हाँ बस चोंच बना ली, खत्म। चलो तो ये चिड़िया बना रहे हैं, ठीक है, बना सकते हो वैसे, काफ़ी ईजी है। पता है, हो सकता है आप लोग के स्कूल में क्राफ्ट राफ्ट के लिए बोलते हो तो यही बना के दिखा देना कि ये लो मैडम बढ़िया सा क्राफ्ट नंबर दो हमको। चलो बूझो तो जाने, हरे वस्त्र और लाल चोंच है, रटना जिसका काम। देखो भाई, अगर आप लोग को चिड़ियों की थोड़ी सी जानकारी होगी ना तो आपको इस पहेली में आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है। आधे ज़्यादा बच्चे तो बता दोगे कि भैया तोते की बात हो रही है। हरे वस्त्र, हरे कपड़े और लाल चोंच, लाल चोंच और हरे कपड़े यानी हरे पर वाला कौन सा जीव होता है, कौन सा पक्षी होता है, तोता ही होता है। देखो हरे रंग वाला ना ज़्यादा कोई, ज़्यादा पक्षी कोई है नहीं, गिने चुने ही होते हैं। और तोता हमारा सबसे पहले आता दिमाग में, जहाँ पे भी हरे आ, हम पर वाले पक्षी की बात करते हैं। चलो तब भी पूरा पढ़ लेते हैं। कुतर कुतर कर फल खाता है, लेता हरि का नाम, तोता ही है भाई, तोता है। चलिए अगले पे आते हैं। कंठ सुरीला रंग है, रंग से काली, लो यही खत्म। कंठ सुरीला कौन सी चिड़िया है जिसका कंठ यानी कि गला बहुत ही सुरीला कहा जाता है और उसका रंग होता है काला, तो ये कौन होती है, होती कोयल। आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं, यहीं पे जवाब कोयल, तभी पढ़ लेते हैं। सबके मन को भाती, बैठ पेड़ की ढाली पर, जो सबको गीत सुनाती। कोयल ही है भाई, कोयल ही है, गाती रहती है, बहुत ही अच्छा लगता है उसकी आवाज़ सुनकर, है कि नहीं। चलो तो इसका उत्तर क्या हो गया, इसका उत्तर हो गया कोयल।
ये क्या अभी और बचा हुआ है? अच्छा अभी एक और बचा हुआ, अभी एक और बचा हुआ है, तो मैंने देखा ही नहीं। बड़े सवेरे घर की छत पर मिलता गांव गांव, काले रंग का पक्षी होता, कहता कांव कांव। लो जी, अगर इस पहेली को नहीं भी पढ़ते ना, आखिर में कांव कांव पढ़ लेते, समझ जाते किसकी बात हो रही है, कौवे की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? कौवे की। तो कौ आ खत्म, कौवे की बात हुई, डबल मात्रा लगी। चलो अब सही है, कौवा, खत्म कहानी। ठीक है, चलो बच्चों, तो ये हमारे इस पाठ का अंतिम प्रश्न, प्रश्न नहीं कहेंगे पहेली थी। इसी के साथ में जो पूरा पाठ है ये हमारा समाप्त हो गया है। मुझे उम्मीद इस बात की है कि आपको ये पूरा पाठ समझ में आ गया होगा। जाने से पहले मेरे प्यारे बच्चों, मेरी आप लोग से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग please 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 इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब हम लोग मिलेंगे हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।